पटवारी बनवाने के नाम पर ठगी, ठग ने खुद को नेताओं का करीबी बीएसएफ का जवान बताया, मामला थाने तक पहुंचा। नमस्कार, मैं हूं अंजना और आप देख रहे हैं the khabardar news. तो चलिए शुरुआत करते हैं इस वक्त की बड़ी खबर से। बेरोजगारों पटवारी बनाने का झांसा देकर लाखों रुपए की ठगी किए जाने का एक मामला सतना में सामने आया है। ठगी का आरोप खुद को बीएसएफ का जवान और नेताओं का करीबी बताने वाला एक शख्स पर है। यह मामला अब थाने तक जा पहुंचा है। जानकारी के मुताबिक खुद को बीएसएफ का जवान और नेताओं का करीबी बताने वाले एक शख्स ने सतना के बेरोजगारों को नौकरी दिलवाने के नाम पर ठगी का शिकार बनाया। कोठी क्षेत्र के ग्राम मोहार निवासी महीप सिंह नामक इस युवक ने किसी को पटवारी, किसी को शिक्षक और किसी को बैंक में गार्ड बनवाने के नाम पर अपना निशाना बनाया। उसने लोगों से लाखों रुपयों की वसूली की और फिर ठेंगा दिखा दिया। हालांकि पैसे देने वालों ने उससे लिखा पढ़ी करा ली थी और बैंक खाते के चेक भी ले लिए थे। ऐसा ही एक मामला सिविल लाइन थाना पहुंचा है। सतना शहर के आदर्श नगर हवाई पट्टी क्षेत्र में रहने वाले पुष्पेंद्र कुमार गौतम ने पुलिस से शिकायत करते हुए बताया है कि महीप सिंह ने उससे पटवारी बनवाने के नाम पर दो लाख रुपए वसूले हैं। उसने उसे फेसबुक मैसेंजर पर मैसेज भेजकर दोस्ती की और फिर खुद को बीएसएफ का जवान और नेताओं का करीबी बताना शुरू कर दिया। उसने नेताओं के साथ अपनी कुछ तस्वीरें भी भेजी। इसी बीच उसने नौकरी लगवाने की बात करते हुए कहा कि वह अपने संपर्कों के जरिए पटवारी, शिक्षक और बैंक कार्ड बनवा सकता है, लेकिन उसके लिए दो लाख रुपए लगेंगे क्योंकि यह रकम मंत्री को देनी पड़ती है। उसे भरोसा दिलाया कि रुपए नहीं डूबेंगे। ये सारी बातें उसने मैसेंजर पर भी लिखी। पुष्पेंद्र ने महीप को रुपए दे दिए, लेकिन बार बार कहने के बाद भी उसकी नौकरी नहीं लगी। महीप उससे किनारा भी करने लगा, बहाने बनाने लगा। पुष्पेंद्र को शक हुआ और उसने जब महीप को भोपाल जाकर तलाशा और रुपए वापस मांगे तो उसने लिख कर दे दिया, जब उसके पास होंगे तब वह रुपए वापस कर देगा। लेकिन रकम अब तक न मिलने पर शिकायत थाना पहुंच गई। बताया जाता है कि नेताओं की निकटता का दिखावा कर महीप ने शहर के कई अन्य बेरोजगारों को अपना शिकार बनाकर लाखों रुपए की ठगी की। सिविल लाइन पुलिस ने शिकायत लेकर जांच शुरू कर दी है। अभी एफ I R दर्ज नहीं की गई है। अब तक के लिए बस इतना ही। फिर मिलते हैं एक ऐसी ही बड़ी खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए the khabardar news.
अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।